आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
In this question we have given two charges minus 4 microcoulomb and 8 microcoulomb are 27 centimeter apart. The distance from the first charge on a line of joining between two charges where electric potential would be zero. Question में क्या कह रहा है, हमारे पास दो चार्ज है, एक लाइन पे रखे गए हैं जिनके बीच की डिस्टेंस कितनी है 27 सेंटीमीटर apart. It means दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है 27 सेंटीमीटर। ठीक, हम मान लेते हैं हमारे पास एक चार्ज ये था, ठीक, और उसकी वैल्यू गिवन है हमारे पास माइनस फोर माइक्रोकुलम। आप देख पा रहे हैं लेट्स से क्यू वन की वैल्यू कितनी थी माइनस फोर माइक्रोकुलम। एक दूसरा चार्ज था वो हमारा क्या था क्यू टू, उसकी वैल्यू देखो वो गिवन है हमारे पास एट माइक्रोकुलम। ठीक, क्वेश्चन में कह रहा है कि इन दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है twenty seven apart, twenty seven metre apart है। इट मीन्स लेट्स से इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है आर। आर की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन हमारे पास 27 सेंटीमीटर। ठीक, सेंटीमीटर है उसको अगर मीटर आंसर हमारा सेंटीमीटर में ही आ रहा है, इट मीन्स इसको हम सेंटीमीटर में ही रहने देते हैं। ठीक, अब क्वेश्चन में कह रहा है कि इन दोनों चार्ज के बीच में वो डिस्टेंस बताइए। कह रहा है कि distance from the first charge, मान लेते हैं हमारे पास क्या था क्यू वन फर्स्ट चार्ज था, हमारा क्यू टू सेकंड चार्ज था। Distance from the first charge on line of joining between two charges where electric potential would be zero. तो इन दोनों चार्ज के बीच में, इन दोनों चार्ज को मिलाने वाली लाइन ये है, आप देख पा रहे हैं मिलाने वाली लाइन ये है, दोनों चार्ज को जो ज्वाइन कर रही है। तो इन दोनों लाइन चार्ज को मिलाने वाली जो लाइन होगी उस पर हमें इन दोनों के बीच में एक ऐसा पॉइंट बताना था फर्स्ट चार्ज से कि वहाँ पे इलेक्ट्रिक पोटेंशियल हमारा जीरो हो जाए। क्लियर हो गया क्या हम करने वाले हैं, दोनों चार्ज थे, दोनों चार्ज को मिलाने वाली लाइन के बीच में, दोनों चार्ज के बीच में उनको मिलाने वाली लाइन पर एक ऐसा पॉइंट फर्स्ट चार्ज से बताइए सो that कि उन पर उस पॉइंट पर पोटेंशियल हमारा हो जाए जीरो। ठीक, तो हमने मान लिया कि इस पॉइंट पे पोटेंशियल हमारा जीरो हो गया, ये हमारा जो पॉइंट पी था यहाँ पे पोटेंशियल हमने मान लिया जीरो। तो फर्स्ट चार्ज से उस पॉइंट की डिस्टेंस हमें बतानी थी। ठीक, the distance from the first charge, तो फर्स्ट चार्ज से उस पॉइंट पी जहाँ पे पोटेंशियल हमारा जीरो है वो डिस्टेंस मान लेते हैं कितनी थी, एक्स मान लेते हैं। ठीक, तो एक्स की वैल्यू हमें बतानी थी। क्लियर हो गया, हमें क्या फाइंड आउट करना था, एक्स की वैल्यू। अब आई थिंक पूरा क्लियर हो गया इस क्वेश्चन में, हमें एक्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी थी सो that कि इस पॉइंट पी पर, पॉइंट पी हमारा ये था, इस पॉइंट पी पर हमारा पोटेंशियल कितना हो जाए, जीरो हो जाए। इट मीन्स कि अगर ये पॉइंट पी था तो यहाँ पे पोटेंशियल अगर देखो वीपी होगा तो वीपी की वैल्यू हमारे पास जीरो हो जानी चाहिए। ठीक, अब निकालते हैं अपने फर्स्ट चार्ज की वजह से पॉइंट पी पर पोटेंशियल। तो हमें पता है पॉइंट चार्ज से एक्स डिस्टेंस पे एक पॉइंट पी है तो वहाँ पे पोटेंशियल कितना होता है, फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, K Q divided by R, ये हमारा पोटेंशियल होता है। किसी भी पॉइंट चार्ज से, पॉइंट चार्ज अगर क्यू होगा, अगर उस पॉइंट चार्ज से आर डिस्टेंस पे आपको पोटेंशियल लिखना है तो उसका फॉर्मूला कितना होता है, K Q divided by R. ठीक, अब यहाँ पे देखो इस फर्स्ट चार्ज की वजह से पॉइंट पी पर अगर पोटेंशियल लिखोगे तो उसकी वैल्यू मान लेते हैं हमारे पास we one थी, तो वी वन फर्स्ट चार्ज की वजह से उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, के चार्ज कितना हमारे पास Q one divided by distance, इस फर्स्ट चार्ज से इस पॉइंट पी की डिस्टेंस कितनी है एक्स हो जाएगा हमारे पास डिवाइडेड बाई एक्स। क्लियर हो गया।
अच्छा अब हम सेकंड चार्ज, क्योंकि हमारे पास सेकंड चार्ज भी है, उसकी वजह से भी हमारे पास यहाँ पे पॉइंट पी पर पोटेंशियल आएगा, तो उसको लिखेंगे सेकंड चार्ज की वजह से। पॉइंट पी पर पोटेंशियल लेट से हमारे पास हो जाएगा we to, उसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास के चार्ज कितना है हमारे पास second charge Q two divided by इस सेकंड चार्ज से पॉइंट पी के बीच की डिस्टेंस। तो देखो ये अगर ये दोनों के बीच में डिस्टेंस are थी तो फर्स्ट चार्ज से पॉइंट पी की डिस्टेंस कितनी थी एक्स, तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी हमारे पास आर माइनस एक्स, ये इंपॉर्टेंट था। तो सेकंड चार्ज से पॉइंट पी की डिस्टेंस कितनी हो जाएगी आर माइनस एक्स, क्लियर हो गया। तो आर की जगह पे इस बार क्या हो जाएगा हमारे पास आर माइनस एक्स, डिस्टेंस हमेशा चार्ज और जिस पॉइंट पे आप पोटेंशियल लिखते हैं उनके बीच में लेते हैं, ठीक, ये आ गया। अब अगर देखो पॉइंट पी पे नेट पोटेंशियल, अगर देखो पॉइंट पी पे नेट पोटेंशियल कितना हो जाएगा हमारे पास V one plus V two, दोनों चार्ज की वजह से पॉइंट पी पर पोटेंशियल कितना था वी वन वी टू, दोनों को ऐड करोगे पॉइंट पी पे नेट पोटेंशियल आपको मिल जाएगा। इसको कर देना है जीरो, ठीक। तो it means V one plus V two को आप क्या कर देंगे जीरो के इक्वल, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है कि पॉइंट पी पर एक ऐसा पॉइंट है दोनों चार्ज को मिलाने वाली लाइन पर जहाँ पे नेट पोटेंशियल जीरो है, it means point P पर नेट पोटेंशियल हमने कितना मान रखा था वीपी, उसे जीरो के इक्वल हो जाएगा। V one V one V two आप निकाल चुके हो, यहाँ पे आ, दोनों को पुट करो उसको जीरो के इक्वल कर दोगे, सिर्फ आपके पास एक अननोन है एक्स, एक्स की वैल्यू आपको मिल जाएगी, क्लियर। यहाँ पे आप देखो वी वन हमारे पास क्या हो जाएगा हमारे पास K Q one divided by X plus V two क्या है हमारे पास K Q two divided by R minus X equals to किसके हो जाएगा, ये हमारे पास जीरो के हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे देखो अगर Q1 देखो हमारे पास नेगेटिव चार्ज था, Q1 हमारा नेगेटिव चार्ज था, इट मीन्स पोटेंशियल हमारा क्या हो जाएगा नेगेटिव आ जाएगा। अगर यहाँ पे साइन रखोगे Q1 की वैल्यू पुट करोगे तो ये हमारा पोटेंशियल हमारा आ जाएगा V1 की वैल्यू नेगेटिव। तो यहाँ पे देखो ये आ गया हमारे पास K Q one divided by X equals to क्या हो जाएगा हमारे पास K Q two divided by हो जाएगा हमारे पास आर माइनस एक्स, ठीक। अब के से के कैंसिल हो गया। अब Q1 की वैल्यू आप चार्ज तो जो था Q1 का कितना था फोर माइक्रोकुलम नेगेटिव में था, तो आपने नेगेटिव यहाँ पे यूज कर लिया है, ठीक। अब यहाँ पे आपने नेगेटिव यूज कर लिया है, अब सिर्फ आपको क्या यूज करना होगा, सिर्फ उसकी मैग्नीट्यूड यूज करना होगा, या फिर अगर कंफ्यूज हो तो इसको ऐसे भी रख सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे देखो क्या हो जाएगा हमारे पास, एक यहाँ पे नेगेटिव साइन आ जाएगा, क्योंकि यह क्या होगा हमारे पास इसको हमने इधर भेज दिया जीरो के। अब वैल्यू पुट कर दो, देखो Q1 हमारा ऑलरेडी नेगेटिव में था, के से के कैंसिल हो गया, तो Q1 की वैल्यू कितनी है अगर देखो तो माइनस फोर माइक्रोकुलम, ठीक। तो आ जाएगा हमारे पास माइनस माइनस कितना हो जाएगा पॉजिटिव का four microcoulomb, it means ten to the power minus six coulomb divided by X equals to यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास क्यू टू की वैल्यू कितनी है eight into ten to the power minus six divided by R minus X, ठीक। यहाँ पे Q2 की वैल्यू कितनी थी एट थी, वो पॉजिटिव का था, इट मीन्स वो पोटेंशियल हमारा पॉजिटिव होगा। तो यहाँ से आ जाएगा हमारे पास फोर इंटू टू, ठीक, एट हो गया। अब यहाँ से इसको सॉल्व करोगे, ten to the power minus six से ten to the power minus six cancel हो गया, इट मीन्स देखो R minus X equals to क्या हो जाएगा हमारे पास टू एक्स, ठीक। अब यहाँ पे देखो थ्री एक्स इक्वल्स टू क्या आ जाएगा हमारे पास आर, इट मीन्स एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी आर बाई थ्री डिस्टेंस पे। तो फर्स्ट चार्ज से आर बाई थ्री डिस्टेंस पे, फर्स्ट चार्ज से आर बाई थ्री डिस्टेंस पे हमारे पास नेट पोटेंशियल क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, क्लियर हो गया। अब आर की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है 27 सेंटीमीटर, तो वैल्यू पुट करोगे आर की वैल्यू 27 सेंटीमीटर में 27 divided by three, it means X equals to कितना हो जाएगा 27 डिवाइडेड बाई थ्री, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास नाइन, किस में आएगा सेंटीमीटर में, क्योंकि आर हमने किसमें यूज किया है सेंटीमीटर में, तो एक्स इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास नाइन सेंटीमीटर। तो फर्स्ट चार्ज से अगर यहाँ पे देखो डायग्राम से अगर हम समझे, ये हमारे पास फर्स्ट चार्ज था, ये हमारे पास सेकंड चार्ज था, ठीक।
ये हमारा Q2 चार्ज था, ये हमारा Q1 चार्ज था। तो फर्स्ट चार्ज से हमें डिस्टेंस बतानी थी, हमने पॉइंट P का फर्स्ट चार्ज से डिस्टेंस कितना मान रखा था, x। तो x की वैल्यू कितनी आ गई हमारे पास, 9 सेंटीमीटर। तो इस 9 सेंटीमीटर में फर्स्ट चार्ज से जो पॉइंट P होगा वहाँ पे पोटेंशियल हमारा क्या आ जाएगा, VP net potential zero हो जाएगा। क्लियर। तो x इक्वल्स टू आ जाएगा हमारे पास 9 centimetre. It means option two इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।